सबीखा मेरे यूट्यूब कानून की आवाद में आपका आधिक शुवागत है दोस्तों तो सब्सक्राइब करें और जो ब mellan या कन हे उसके जलू दबाल जिस से आपको यह नहीं जो वीडियों उनकी नोटिपिकेस! आपको मिलती रहे, आज बात करते हैं एक इंपोर्टेंट टोपिक पे, अगर कोट मेरीज करने के बाद, लड़का या लड़की के घरवाले पहयाद दरज करा देते हैं, तो आप क्या कर सकते हो, आपके पास क्या उपाई है, इस मूडिय में आप जानोंगे, लेकिन इस से ज कोट Mayridge होती है कितने साल की ऐज होती है इस सारी छीज आपूस यूडियो पैसी यूडियो में जानोगे आकल बालिक 28 साल की लड़की और 21 साल लड़का होना चाहिए अगर वह वेकथि अपनी मरजी से साधी करता है तो उसे कहलाते हैं कोट Mayrage क्योंकि कोट में रीज का प्रोसेज होता है कि लड़का कि साल का होना चाहिए और लड़की 18 साल की होनी चाहिए लेकिन 18 साल के होने के बाद कोट ये करता है कि अगर बालिक लड़का लड़की बालिक हो जाता है तो वो सफतंत्र होता है वो अपनी मर्जी से साधी कर सकता है, अपनी मर्जी से जीवन बिता सकता है, इसमें गरवाले की कोई नहीं चलने वाली, क्योंकि अगर दोनों पक्ष, लड़का और लड़की, 18 और 21 साल की एज अगर दोनों बालिक हो जाते हैं, तो वो court marriage कर सकते हैं, court marriage करने का क्या process है, यह क्योंकि दोनों के पास options है, कि दोनों अपनी मर्जी से रह रहे हैं, अपनी मर्जी से जाधी करना चाहरे है, तो वो अपनी मर्जी से रह सकते हैं, नहीं की घरवाले की मर्जी से, इसलिए Supreme Court और High Court ने इस फ़र्ष का गड़ा है, कि अगर लड़की 18 साल और लड़का 21 साल क हो जाता है, तो अपने सबतंत्र रूप से वो साधी कर सकता है, और अपने साती को चुन सकता है, उनका अधिकार है, क्योंकि वो बालिक हो चुका है, इसलिए दोस्तों गबराने की कोई जरुद नहीं है, अगर आप बालिक हो तो आप Court मेरिज कर सकते हैं, और हमारे YouTube चैनल कर्म के वाद के माद्यम से आप हमसे संप्रब कर सकते हैं, कोट मेरिज करने का माद्यम आपको बता देता हूं कि 18 साल की लड़की और 21 साल का लड़का होने के बाद आप डारेक्ट आरे समाज के मंदिर में जाकर वहां से रजिस्टर साधी का प्रूप ले सकते हैं, उसके बाद में आप कोट से एक प्रापना पत्र पेस करके वहां बयान दे के दोनों के बयान देने के बाद वहां से आपको डिगरी कोट मेरिज की प्राप कर सकते हैं, यह कानूनी तोर तरीका है, इसलिए दोस्तों गबराने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको कुछ साहिता च नहीं है, क्योंकि आपने बेकाईधा कोट मेरिज कीए, हारी समाच के मंदिर में जाके कोट मेरिज कीए, और उसके बाद आपने कौट मेरिज कर वाया है, उस वहां जाबा। लड़का की तरब जगल दोनों को तरब जगल को एफ़ाय दरज करते तो वह चलने योग्य नहीं है क्योंकि आपने अल्रेडी आरे मंदिर के आरेकर जो समाज का मंदिर उसमें कोट मेरिज किया उसको साथ साथ आपने कोट में उसको रेजिस्टर करवाया है अगर दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इससे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करें और एक लाइक जरूर बनता है तो आप इससे लाइक जरूर कर दें